प्रिय विद्यार्थियों, सुप्रभात। मैं आज अष्टम वर्ग को रुचिरा तृतीय भागा पुस्तक पढ़ा रही हूँ। इस पुस्तक में चतुर्था पाठा, जिसका शीर्षक है सदैव पुरतो निधेयी चरणम, अर्थात सदा ही कदम आगे रखो। यह एक गीत है जो श्रीधर भास्कर वर्णेकर द्वारा विरचित है। इस गीत में मनुष्य को आगे बढ़ने की प्रेरणा दी गई है। श्रीधर भास्कर एक राष्ट्रवादी कवि हैं। इस गीत के द्वारा उन्होंने जागरण तथा कर्मठता का संदेश दिया है। तो हम लोग अब आगे इस गीत को पढ़ते हैं। चल चल पुरतो निधेयी चरणम, सदैव पुरतो निधेयी चरणम। यहाँ श्रीधर भास्कर कहते हैं, हम मनुष्यों को कहते हैं कि हे मनुष्य, चलो चलो आगे कदम रखो, सदा ही आगे कदम रखो। पुरतो का अर्थ होता है आगे, निधेयी का अर्थ होता है रखो, चरणम का अर्थ होता है कदम, सदैवा का अर्थ होता है सदा ही। तो हे मनुष्य, चलो चलो आगे कदम रखो, सदा ही आगे कदम रखो। गिरि शिखरे ननु निज निकेतनम, विनयवा यानम नगारोहणम, बलम स्वकीयम भवति साधनम, सदैव पुरतो निधेयी चरणम। यहाँ कहा गया है कि निश्चय ही अपना घर पर्वत की चोटी पर है, जहाँ बिना सवारी के ही पर्वत पर चढ़ना है। बल ही अपना बल ही एक साधन होता है, इसलिए सदा कदम आगे रखो। यहाँ गिरि शिखरे का अर्थ होता है पर्वत की चोटी पर, ननु का अर्थ होता है निश्चय ही, निज निकेतनम का अर्थ होता है अपना घर, विनयवा का अर्थ होता है बिना ही, यानम का अर्थ होता है सवारी, नगारोहणम का अर्थ होता है पर्वत पर चढ़ना। तो फिर से हिंदी बता दे रही हूँ कि निश्चय ही अपना घर पर्वत की चोटी पर है, जहाँ बिना सवारी ही पर्वत पर चढ़ना है। अपना बल ही साधन होता है, भक्ति का अर्थ होता है होता है, अपना बल ही साधन होता है, इसलिए हमेशा कदम आगे रखो। दूसरा पैराग्राफ में पथि पाषाणा विस्म प्रखरा हिंसवा पशवा परितो घोरा सुदुष्करम खलु यद्यपि गमनम सदैव पुरतो निदेयी चरणम। यहाँ वर्णेकर जी कहते हैं कि रास्ते में तरह तरह के उबड़ खाबड़ और नुकीले पत्थर हैं, चारों ओर भयंकर और हिंसक पशु हैं। यद्यपि वहाँ जाना निश्चय ही अत्यंत कठिन है, फिर भी हमेशा, फिर भी सदा कदम आगे रखो। पथी का अर्थ होता है रास्ते में, पाषाणा का अर्थ होता है पत्थर, प्रखरा का अर्थ होता है नुकीले, परितो का अर्थ होता है चारों ओर, घोड़ा का अर्थ होता है भयंकर, सुदुष्कर्म का अर्थ होता है अत्यंत कठिन, खल्लू का अर्थ होता है निश्चय ही। फिर से हिंदी बता दे रही हूँ। रास्ते में तरह तरह के उबड़ खाबड़ और नुकीले पत्थर हैं, चारों ओर भयंकर और हिंसक पशु हैं। यद्यपि वहाँ जाना निश्चय ही अत्यंत कठिन है, फिर भी सदैव मतलब सदा ही कदम आगे रखो। तीसरा पैराग्राफ। जही ही भीतिम भज भज शक्तिम विदेही राष्ट्रीय तथा अनुरक्तिम कुरु कुरु सततम ध्येय स्मरणम सदैवा पुरतो निधेयी चरणम। जही ही का अर्थ होता है त्याग करो, भीतिम का अर्थ होता है डर को, भज भज शक्तिम शक्ति को भजो, भज भज का अर्थ होता है भजो, अनुरक्तिम का अर्थ होता है प्रेम। डर को यहाँ गीतकार कहते हैं कि हे मनुष्य, अपने अंदर जो तुम्हारा डर है उस डर को त्याग करो और शक्ति को भजो और उसी तरह राष्ट्र से प्रेम करो तथा निरंतर अपने लक्ष्य को स्मरण करो। ध्येय का अर्थ होता है लक्ष्य, सततम का अर्थ होता है निरंतर। फिर हिंदी बता दे रही हूँ कि अपने अंदर भय को त्याग करो और शक्ति को भजो, उसी तरह राष्ट्र से प्रेम करो और निरंतर अपने लक्ष्य को स्मरण करो, सदा कदम आगे रखो। यहाँ कवि, यहाँ गीतकार वर्णेकर जी कहते हैं कि हम मनुष्य से यह कहना चाहते हैं कि मार्ग में जो भी कठिनाइयाँ या जो भी चुनौतियाँ हैं उसे पार करते हुए सदा आगे बढ़ते जाओ। तो बच्चों, आज यह पाठ यहीं समाप्त होता है। अगले दिन फिर मैं आप लोगों से मिलूंगी। तब तक घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए।